Hello friends, welcome to Pearl recipes. Wow, Diwali आने वाली है, मीन्स फेस्टिवल्स शुरू हो रहे हैं, इसलिए हर घर में Diwali पर मिठाई तो बनती है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत बहुत ज़्यादा डिलीशियस हलवे की रेसिपी। ये है pineapple halwa. सूजी का हलवा तो आप सभी लोगों ने काफ़ी बार खाया ही होगा, बट हम हम आज बनाएँगे सूजी के हलवे में pineapple ऐड करके। इस pineapple हलवे का टेस्ट आपको सूजी का जो हम लोग रेगुलर हलवा खाते हैं उससे थोड़ा डिफरेंट लगेगा। आप इस हलवे को किसी भी ओकेज़न पर बना सकते हैं, पर इस Diwali आप ये टेस्टी से हलवे की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। शुरू करते हैं आज की टेस्टी सी रेसिपी। Pineapple halwa बनाने के लिए मैंने लिया है टिन pineapple. ये 450 ग्राम का एक टिन है और इसमें एक टिन में सिक्स पीसेस स्लाइसेस निकलते हैं। मैंने ये दो टिन लिए हैं क्योंकि मुझे लगभग 9 से 10 स्लाइस चाहिए। टिन ओपन करके एक बाउल में सभी स्लाइस निकाल लेते हैं। ये मैंने नाइन स्लाइसेस ली हैं। सिक्स स्लाइसेस को हम मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेते हैं। इसमें हमें पानी नहीं डालना है, ये वैसे भी सॉफ्ट होती हैं और इसमें पानी की मात्रा भी होती है, तो ये ऐसे ही पिस जाएँगी। प्यूरी को हम एक बोल में निकाल लेते हैं और ये तीन स्लाइसेस के मैंने ये chunks कट कर लिए हैं। हलवे में pineapple chunks डालने से खाते वक्त pineapple का एक अच्छा सा टेस्ट आएगा। पहले हम हलवे के लिए शुगर सिरप बना लेते हैं। ये मैंने पैन में ढाई cup पानी डाल दिया है। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। ये चीनी है डेढ़ cup. कुछ केसर के धागे भी डाल देते हैं। हमें केवल चीनी के घुल जाने तक ही पानी बॉईल करना है। इसको हम थोड़ा-थोड़ा चलाते रहेंगे, नहीं तो शुगर कभी-कभी नीचे जम भी जाती है। शुगर वाला पानी बॉईल हो चुका है। इसी शुगर में, शुगर के पानी में मैं ऐड कर रही हूँ pineapple syrup, जो कि pineapple tin में था। ये सिरप एक cup ही लेना है। और ये pineapple की जो हमने प्यूरी बनाई थी वह भी इसी सिरप में डाल देते हैं और pineapple chunks जो कट किए हुए हैं वह भी इसी में डाल देते हैं। इन सबको एक बार चलाएँगे। इसमें मैं ये दो से तीन ड्रॉप yellow food colour डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, मैंने इसलिए डाला है कि इससे हलवे का कलर येलोइश सा प्यारा सा आएगा।
दो से तीन ड्रॉप pineapple essence के भी डाल देते हैं, ये भी ऑप्शनल है। अगर यदि आपके पास है तो ऐड करिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इस सिरप में एक बॉयल आ गया है। इसी स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ढककर साइड से रख देंगे। अब करते हैं आगे की तैयारी। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे आधा कप Desi ghee और इसमें ऐड कर देंगे एक कप रवा। ये रवा मैंने थोड़ा मोटा वाला लिया है और इसको हम मीडियम फ्लेम पर तब तक चलाएँगे जब तक कि रवे का कलर थोड़ा लाइट ब्राउन ना हो जाए। हमें इसको कंटिन्यूसली चलाना है। आप देख सकते हैं कि रवे ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है, लेकिन अभी हमें इसको और भूनना है क्योंकि अभी इस पर ब्राउन कलर नहीं आया है। दो से तीन मिनट बाद ही रवे में एक अच्छा सा कलर भी आ जाएगा। देखिए, अब ये थोड़ा लाइट ब्राउन कलर का हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सात से आठ बादाम कट किए हुए। ये बादाम भी इसी घी में थोड़े सिक जाएँगे, हमें अलग से नहीं सेकने पड़ेंगे। बस सब तरफ से चला लेंगे। ये अब डन है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे pineapple वाला सीर, शुगर सिरप। सभी डाल देते हैं। हमें बहुत ही केयरफुली डालना है क्योंकि शुगर सिरप और रवा दोनों ही काफ़ी गर्म हैं। शुगर का एकदम गर्म पानी गर्म रवे में ऐड करने से रवे का हलवा और भी दानेदार बनता है। हमें इसे तब तक चलाना है जब तक कि हलवा थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाता। इसी में अब हम ऐड करेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर और मिक्स कर देंगे। हमें हलवे को बस इतना ही चलाना है क्योंकि ये रखकर और भी गाढ़ा हो जाएगा। पिस्ते और आलमंड फ्लेक्स से गार्निशिंग करके आप इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। फ्रेंड्स, ये pineapple halwa देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा यमीलियस है। मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये टेस्टी से हलवे की रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.